नमस्कार दोस्तों इनकी वर्तमान आयू 62 यर्स है और यह पाम भूत सिंपल है भूत कम रेखा है लिमिटेट रेखा है पर फिर भी संगर्ष करता हुआ पाम पाया जाता है क्योंकि व्यक्ति के पाम पर मनी ट्रेंगल नहीं है जो फोटोग्राफ दिख रहा है वो इसाब से म पर प्रेजेंटली काफी सुक्सांती होगी और यहां पर एक अच्छी सी साइन बन रही है यह साइन के कारण व्यक्ति समझदार बन जाता है समझ सकती व्यक्ति में जाता होती है और अपरचुनिटिया जो जीवन में आती है उसे यह उठाने में काफे एक्सपर्ट होते है पाम को देखे तो ये पाम एक स्क्वेरिश पाम है तो व्यक्ति महनती भी होता है और महनत करके अपने जीवन को सफल बनाने की कोशिस करता है और सफल बनाता भी है अंगुठा मद्यम है तो मद्यम परसनालिटी होगी पर फैलेंज नुकिला है तो कारे के प्रती जिद भी र परफट होता है उंगलिया बढ़ी है तो व्यक्ति एनालिटिक परस्नालेटी होता है और फर्स फैलेंट भी इनके काफी बढ़े है तो थोड़े से जीवन में यह लोग स्लो हो जाते उतने फास्ट नहीं रहते क्योंकि जादा एनालिटिक करने वाला व्यक्ति फास्ट नहीं बनता सोचने में अच्छा कासा समय उसका चला जाता है फर्स उंगली थोड़ी सी बैंड हो रही है तो धार्मिक भावना होगी और सुरी की उंगली बढ़ी है तो हिमती सभाव की और इशारा जाता है छोटी उंगली फर्स फैलेंज तक पहुंचे तो व्यक्ति डॉक्कुमेंटेशन चीजों को संबाल कर रखना याज शक्ति मनी मेनेजमेंट और अकाउंट्स यह सारी चीजों में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है और इनके थर्ड फैलेंज उंगलियों के एक सपाट है यानि चप्ते है तो व्यक्ति बिजनेस करने में माश्टर होता है बिजनेस माइंडेड होता है अब ये बुद्पर्वत पर यहां पर एक भी खड़ी लाइन नहीं है मेरे दो वीडियो थे जो थोड़े से वाइरल हुए कि यहां पर लाइन नहो तो व्यक्ति अपना घर का खर्च भी धंग से चलानी बाता अब ये इनके हाथ में ये लाइन नहीं है पर उसके कारण बहुत लोगों की भावनाय हर्ट हो रही थी बहुत सारे नेगेटिव कॉमेंट आ रहे थे तो मैंने उन दोनों वीडियो को अच्छे खासे व्यू मिलने के बावजूद भी मैंने उनको प्राइवेट कर दिया क्योंकि मेरा मकसद किसी का दिल दुखाना नहीं है पर मेरा भावर्त इतना था जब यहां पर एक लाइन नहीं होती तो पुराने जमाने में बाटर सिस्थम चलती थी साधी व्याह में भी कि आपकी लड़की मेरे घर आई तो मेरे लड़के को आप ले लो यानि एक तरह का कॉमर्स टैप का काम होता था जो आज की तारिक में नहीं होता तो कहीं पर मैंने पढ़ा था कि इस तरह की लाइन ना हो तो व्यक्ति अपने बच्चों का भी व्याह खुद की मर्जी से नहीं करा पाता किसी और की हेल्प लेनी पड़ती है और परिवार के खर चलाने में भ व्यक्ति को परिवार की हेल्प लेनी पड़ती है और मेरे पामिश्ट्री जीवन में ऐसे दो चार किसे भी आये थे इस तरह की लाइनों वाले जिनके हाथ में इस तरह की रेका नहीं थी तो मैंने वीडियो बनाया पर यहां पर मैं किसी की भावना दुखा दुखाने नही नहीं आया मैं ज्ञान बाटने आया हूं और पैसा कमाने आया हूं तो मैंने उस वीडियो को कर दिया पर अब इनके हाथ में यह लाइन नहीं तो इनके जो संतान है वो मेरे अच्छे खासे टच में आ गए तो मैं इनसे पूछ लूँगा कि इनके जीवन में यहां ना लाइन होने के कारण क्या effect आया तो मेरा ग्यान और बढ़ेगा अब इनके एक और खासियत इनके हर जगह पर trident बने हुए यानि हर घ्रह की सक्ती को इजाफा मिला हुआ है इंक्रीज हो जाती है शक्ती सुर्य परवत पर भी trident है यह apex टैप की sign trident काओ apex काओ शेम सनी परवत पर भी है यह ग्रहों की सक्ती को बढ़ जाती है सेम गुरु परवत पर भी यहां पर है तो जब इस तरह का sign होता है इनके major sign कुछ भी नहीं है केवल trident है इनके हाथ में तो यह ग्रहों की सक्ती को और बढ़ा देते हैं तो संगर्स के बावजूद भी यह व्यवस्तित जीवन जी होंगे यह इनकी trident से दिखता है क्योंकि सारे ग्रह पावर्फुल हो जाते हैं जब सारे ग्रह पावर्फुल होते तो व्यक्ति संगर्स करते करते भी समरुद्दी की और बढ़ता है यह उस तरफ इशारा जाता है अब बुद्परवत अच्छा है इनका काफी बढ़ा है तो व्यक्ति बोलने की कारे में महारत हासिल करता है व्यापार के गुन उसमें होते ही है सुर्य परवत पर भी देखे तो ट्राइडंट है पर एक हलकी सी रेखा है जनरली हलकी सी रेखा हो तो पाया जाता है कि व्यक्ति सुर्वाती जीवन में इजीली सेटल हो जाता है तो हो नहो क्योंकि इनकी fate line है तो सुर्वाती जीवन easily settle हुआ होगा इनका बाकी कोई special sign इनके हाथ में नहीं है शनी परवत काफी flat है तो व्यक्ति में आलस नाम की चीज नहीं होती और एक रेखा गुरुप परवत की और जा रही है तो इनके जीवन में मुझे जहां तक जानकारी है सरकारी लाब इनके जीवन में है नहीं political लाब इनके जीवन में है नहीं ससुराल पैसे वाला है की नहीं पता नहीं पर इनके संतान अच्छी इंकम कर रहे और जब गुरु की और कोई भी fate line जाती है तो व्यक्ति की सम्रुद्धी की और भी इशारा जाता है यानि अच्छी इंकम की और इशारा जा रहा है तो ये comfortable income जब तक जिएंगे तब तक इनके जीवन में आती रहेगी क्योंकि एक comfortable income की line है चाहिए खुद कमाए या इनके संतान कमाए पर income के मामले में ये काफी अच्छे रहेंगे बुड़ा पे में गुरु परवत देखे तो केवल यहाँ पर थोड़ा सा चोटा है बहुत जादा चोटा तो नहीं पर थोड़ा सा चोटा है और इस सरगा गुरु परवत खुद के परिवार का तो सुख काफी अच्छा देता है पर कहीं न कहीं थोड़ा सा उभार यहां पर है तो हो नो थोड़े से परिवारिक मत्वेद इनके जीवन में रहते होंगे पर फिर भी मैं कहूंगा ट्राइडन्ट आ गया तो व्यक्ति को परिवारिक सुख प्राप्ट होता ही है और सांसारिक सुख भी अच्छा खासा जीवन में रहता है अब अंदुर्णी मंगल देखे अंदुर्णी मंगल एकदम क्लीन कोई ज्यादा टेंशन नहीं होती है व्यक्ति के जीवन में जब कम लाइने होती है तो ज्यादा चिंता करने वाला व्यक्ति नहीं बनता ऐसा कहा जाता है दूसरी चीज जब उभार होता है तो व्यक्ति के सरीर में एनर्जी अच्छी वहती हैं एक माइनस पॉइंट होता है जो जवानी का पिरियड होता है उस पिरियड में व्यक्ति अप्षब्दों का प्रयोग करता है ये एक माइनस पॉइंट पाया जाता है जिनका अंदुरुनी मंगल पर सरीर की एनर्जी काफी अच्छी होती है यहां पर देखे बारी मंगल इतना पाउरफुल नहीं है जिस तरह का होना चीए तो किसी से तो energy के साथ मिलते और किसी के साथ पहले safety लेते सामने वाले को check करते यह मिलने जैसा है कि नहीं आगे बढ़ने जैसा है कि नहीं फिर आगे बढ़ते अब इनका चंद्रपरवत काफी पाउरफुल है और मैं हर वीडियो में कहता हूँ अगर आपका चंद्रपरवत अच्छा है तो जीवन के किसी न किसी मोड पर आपका विदेश से संब्द आता ही है और इनका भी विदेश से संबंद इनका नहीं आया पर indirect इनके संतान विदेश में कमा रहे हैं तो उसके कारण इनका विदेश से संबंद आया तो आपका संबंद चंदपरवत लाता ही है चंदपरवत अच्छा होता है तो व्यत्ति को पानी अच्छा लगता है दूच से बनी ची कीजे करने का शौक होता है प्लस रिफाइंड सोच होती है सोच का जो तरीका होता वो काफी अच्छा होता और इस पाम में देखे तो मुझे कोई मनी ट्रैंगल दीखी नहीं रहा है तो जब किसी के पाम पर मनी ट्रैंगल नहीं होता है तो जीवन भर संगर्ष करते पाया जा जूजता है यह एक माइनस पॉइंट इनके जीवन में रहा होगा अब चलते शुक्रपरवत शुक्रपरवत पर भी देखे तो एक बढ़िया सी लाइन आ गई यह लाइन व्यक्ति को एक व्योस्तित जीवन देती है और शुक्रपरवत काफी क्लीन है तो बीना जंजटों क व्यक्ति जीवन जीता है कमफरेबल लाइफ जीता है रिलेक्स वाली लाइफ जीता है और अच्छी तरह रहता है तो यह शुक्रपरवत काफी अच्छा है इनका अब चलते हैं इनकी हृदे रेखा हृदे रेखा देखे तो यह शनी परवत से सुरू होकर यह सीधी चल रही है और थोड़ी सी मंगल की और जुका हो है तो जब किसी रेखा का मंगल की और जुका हो है तो थोड़ा सा गुस्से वाला सबाव होता है व्यक्ति का और शनी प खुलते ही पैसा कैसे कमाना, उसकी तरफ ध्यान जाता है, दूसरी कामुक भावना रहती है, और तीसरी कभी-कभी फिजिकल बनते हैं, ये तीन माइनस पॉइंट होते हैं, पर इनकी जो हार्ट लाइन है, वो काफी क्लीन है, तो ज्यादा बोज लेकर ये जीए नहीं होंगे कमफर्टेबल लाइफ जी होंगे, बीना जंजटों वाली जीवन इन्होंने जिया होगा, क्योंकि बहुत डबल रेखा हो, या डार्क हो, तो व्यक्ति के जीवन में जंजटे बहुत जाता रहती हैं, पर इनकी रेखा काफी क्लीन है, अब इनकी माइन लाइन, माइन लाइ यह यहां तक ही चल रही है, तो माइन लाइन छुटती है, तो व्यक्ति में बुर्दी प्रतिवा कम नहीं होती, पर एक सर्टन लेवल का दबाव आने के बाद, व्यक्ति विस्पोठक हो जाता है, यह एक माइनस पॉइंट इन में रहता है, और इस माइन लाइन पर भी दे लेके, उम्र पचास अड़ालिस तक, व्यक्ति को संगर्ष करते देखा गया होगा, क्योंकि यह लाइन डार्क यहां पर, जब डार्क होती है, तो व्यक्ति को उस पिरियड में संगर्ष करना पड़ता है, बाकी बहुत छोटी रेखा है, माइन लाइन, तो व्यक्ति थोड कोई माइनस पॉइंट नहीं होता, सेम जीवन रेखा है, काफी स्मूथ जीवन रेखा है, सुरवात से ही, यहां से चली, और यह सीधी चलकर, पूरी घुमकर शुक्रपरवत को घेर रही है, तो परिवार इक सोच वाला इंसान बनता है, जब क्रेखा घुमती है, परिवार कि राहो रेखा ने काटा भी है, तो हलका हलका काटा होगा, कोई ज्याधा स्ट्रॉंग रेखा नहीं है, और जीवन रेखा काफी अच्छी है, तो एनरजी होती है सरीर की एनरजी, वो ज्यादा होगी इनकी, पर ये अन्धेरा जैसा लग रहा है, तो मैं एकदम judgment जीवन रेखा का नहीं लगा पा रहा हूँ्वं तो जाढ व्यक्ति ठोड़ा सा मोटा पा AW भी रहता है। पर यह रेखा हो सकता है यह छा Key कारण उस पर प्रकाश कम आने के कारण इस सरे की दिखती हो। तो judgment लगाने में कहीं न कहीं कमी है, पर जीवन रेखा काफी smooth है, तो जीवन काफी smooth रहता है, व्यक्ति का, सारे रूप से काफी smooth रहता है, अब इनकी धंद्रेखा को देखे, तो यहां से सुर्वात हो रही है धंद्रेखा, यह 36 तक smooth चली है, और 36 के बाद आकर अटक दे, औ और 36 से लेके लगबग 42 तक या 44 तक, यह एक दम ही है इने, तो व्यक्ति यहां पर काफी आर्थिक संकटों का सामना किया होगा, बहुत जादा हो, और उसके बाद यह वापस से fate line इनकी सुरू हुई, और यह चली, और यहां तक आकर 58 के आसपास तक यह stop हो गई, और यहां पर हदे रेखा से निकलने वाली रेखा हो न हो इस पिरियड में, यह हदे रेखा से निकलती होगी, तो इस पिरियड में लगबग 46 के आसपास, या 47 के आसपास कोई न कोई परिवार के लिए बड़ा खर्च किया होगा, या कोई बड़ा investment हुआ होगा, और उसके बाद भी यह रेखा पर बीच-बीच में कहीं न कहीं खर्च का पैमाना दिखी रहा है, कोई न कोई struggle दिखी रही है, पर फिर भी यहां से इनके जीवन में 46 के बाद एक smoothness आई होगी, और यहां से इन्होंने drop करके यह एक line पूरी गुरु परवत की और जा रही है, ना इनके बुड आए, accident भी हुआ है, पर ऐसी कोई sign फिलाल इनके जीवन रेखा पर भी नहीं दिख रही है, नहीं कहीं पर और दिख रही है, नहीं fate line पर दिख रही है, तो यह comfortable जीवन जीएंगे और अच्छी खासी income इनके जीवन में होते रहेगी, पर money triangle ना होने के कारण जीवन पूरा स संगर्स में रहा होगा, पूरा, आशा रखता हूं, इनके सभी प्रश्णों के जवाब इनको मिल गए होंगे, और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवन,